क्या आप जानते हैं कि एनएसडब्ल्यू अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को फिर से खोलने की तैयारी में होम क्वारंटीन की आजमाइश करेगा? सिडनी वैक्सीनेटेड यात्रियों के लिए एक होम क्वारंटीन योजना का प्रबंध कर रहा है, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को फिर से खोलने की दिशा में एक करीबी कदम है। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे IMMIGRATION इन्फॉर्मेशन और news channel A2z Immigration Updates में आपका हार्दिक स्वागत है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने एक मीडिया रिलीज में कहा कि न्यू साउथ वेल्स और कॉमनवेल्थ सरकारें अगले महीने ग्रेटर सिडनी में एक होम क्वारंटीन पायलट शुरू करेंगी क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को खोलने की दिशा में एक एनएसडब्ल्यू का बदलाव है। पायलट का संचालन और निगरानी एनएसडब्ल्यू स्वास्थ्य और पुलिस द्वारा की जाएगी और लगभग 175 लोगों के लिए सात दिन होम क्वारंटीन प्रोग्राम की आजमाइश करेगा। Medical goods administration accredited COVID 19 vaccine वाले लोग पायलट में भाग ले सकेंगे। वर्तमान में टीजीए द्वारा अप्रूव्ड वैक्सीन्स में एस्ट्राजेनेका, फाइजर, मोडर्ना और जॉनसन एंड जॉनसन शामिल हैं। पायलट के लिए पार्टिसिपेंट्स का चयन रिस्क असेसमेंट फ्रेमवर्क के आधार पर एनएसडब्ल्यू हेल्थ द्वारा किया जाएगा और इसमें कुछ एनएसडब्ल्यू निवासी, कुछ गैर ऑस्ट्रेलियाई निवासी और कुछ क्वांटस एयर क्रू शामिल हो सकते हैं। आइसोलेशन की अवधि भी चौदह से घटाकर सात दिन की जाएगी। मॉरिसन ने कहा, कॉमनवेल्थ गवर्नमेंट के साथ साझेदारी में पायलट प्रोग्राम चलाया जा रहा है और जांच परिणाम भविष्य के क्वारंटीन प्रोग्राम को सूचित करेंगे। ऑस्ट्रेलिया ने पिछले साल मार्च में ज़्यादातर अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए अपनी सीमाएं बंद कर दी थीं। होम क्वारंटीन प्लान पर बोलते हुए मॉरिसन ने कहा, सुरक्षित रूप से बॉर्डर्स फिर से खोलने और सुरक्षित रूप से खुले रहने की उनकी योजना का यह अगला कदम है। उन्होंने पहले कहा था कि नेशनल प्लान में उन स्टेट्स को अप्रूवल मिल रहा है जिनके 80 प्रतिशत एडल्ट्स को अंतर्राष्ट्रीय यात्रा फिर से शुरू करने के लिए पूरी तरह से टीका लगाया गया है, भले ही दूसरे राज्यों ने नहीं किया हो। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया देश और दुनिया के बाकी हिस्सों में सीमा को फिर से खोलने पर सख्त रुख वाले राज्यों में से एक है। इसलिए इस सवाल का कोई निश्चित समय नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया की सीमा फिर से कब खुलेगी, लेकिन एनएसडब्ल्यू के लिए ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय अराइवल क्षितिज पर हो सकता है। पर्यटन मंत्री स्टुअर्ट एयर्स ने कहा कि अगर पायलट योजना पर जाता है तो एनएसडब्ल्यू सरकार अंतर्राष्ट्रीय आगमन को तेजी से बढ़ाएगी, जबकि होटल क्वारंटीन की व्यवस्था बिना टीकाकरण के रहेगी। एयर्स ने कहा, एनएसडब्ल्यू फिर से खुलने और ज़्यादा संख्या में इंटरनेशनल अराइवल्स को स्वीकार करने के लिए तैयार है। अब होम क्वारंटाइन समाधान के लिए सही समय है क्योंकि वे बॉर्डर्स खुलने की दिशा में बदलाव कर रहे हैं। पायलट प्रोग्राम इस महीने के अंत से चलेगा और चार हफ्तों तक चलेगा। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में IMMIGRATION से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुंचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने बाहर जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं, तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।